तो गुड मॉर्निंग गाइस, और आपके crack exam चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में 7 जनवरी के important current affairs को हम लोग कवर करेंगे। तो हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में किसे भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त यानी कि हाई कमिश्नर नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा अलेक्जेंडर एलिस को। तो अभी अलेक्जेंडर एलिस को भारत में ब्रिटिश उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। और ये किन की जगह लेंगे? फिलिप बार्टन की ये जगह लेंगे। अच्छा देखो, अगर इसका उल्टा प्रश्न मैं आपसे पूछूं कि बताओ ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त कौन है, तो आंसर होगा गायत्री कुमार है। बाकी देखो, दुआर्ते पचेको ये पुर्तगाल से हैं और अभी इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री यूनियन के अध्यक्ष बने थे ये। मारा गोमेज की बात करेंगे तो फुटबॉल खेलने वाली पहली ट्रांसजेंडर महिला बनी है ये, अर्जेंटीना से हैं। और एवा मुर्तो की बात करेंगे तो आपको याद होगा इनका नाम, एक दिन के लिए फिनलैंड की प्रधानमंत्री बनी थी ये। वैसे फिनलैंड की प्रधानमंत्री कौन है? सना मारिन है। अच्छा, एक दिन से मुझे याद आता है चैतन्य वेंकटेश्वरन का नाम, ये एक दिन के लिए भारत में ब्रिटेन की उच्चायुक्त बनी थी, हाई कमिश्नर बनी थी, तो वो नाम भी आप ध्यान रखें। अब ब्रिटेन की बात है तो ये रहा मैप में ब्रिटेन और इसकी कैपिटल लंदन है। लंदन से आपको याद होगा, अभी दिसंबर में ही पढ़ा हमने, ग्लोबल पावर सिटी इंडेक्स में लगातार नौवें साल दुनिया का सबसे आकर्षक शहर रहा लंदन। और इसकी करेंसी क्या है? पाउंड स्टर्लिंग है। प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। अच्छा, बोरिस जॉनसन से आपको याद होगा हमने पढ़ा कि ये इस बार हमारे रिपब्लिक डे पर चीफ गेस्ट होंगे। पर अब ध्यान से सुनो, इनकी जो भारत यात्रा थी उसको इन्होंने रद्द कर दिया कोविड नाइन्टीन के कारण, तो अब ये नहीं आ रहे हैं, तो ये भी आप ध्यान रखना। तो आज तक की न्यूज में तो ये है कि इन्होंने अपनी यात्रा को रद्द कर दिया है। आगे अगर कुछ प्रोग्राम चेंज होता है तो मैं आपको अपडेट करता रहूंगा। बाकी हम लोगों ने अभी पढ़ा था कि ब्रिटेन ने टेम्पोन टैक्स को समाप्त कर दिया है। उसके अलावा ब्रिटेन ने अभी लुइस हैमिल्टन को, जो फार्मूला वन ड्राइवर हैं, जो कि ब्रिटेन से ही हैं और मर्सिडीज के ड्राइवर हैं, इनको नाइटहुड सम्मान से भी सम्मानित किया गया था। और इंग्लैंड की एक डिफेंडर हैं लूसी ब्रॉन्ज, उनको महिलाओं में बेस्ट फीफा प्लेयर का खिताब मिला था। उसके अलावा इंग्लैंड के डेविड मलान की बात करेंगे तो इन्होंने टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रेटिंग हासिल की थी। और 2021 यानी कि इस साल जी सेवन समिट ये ब्रिटेन में होंगी, जिसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आमंत्रित किया गया था। और ब्रिटेन ने अपनी एक आ, सड़क है जिसका नाम है हेनरी हैवलॉक, उस सड़क का नाम गुरु नानक मार्ग कर दिया बदल करके, तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर है, हाल ही में किसे doctor APJ Abdul Kalam scientist पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर अमित केसरवानी को। तो अभी डॉक्टर अमित केसरवानी को कृषि विज्ञान में उनके उल्लेखनीय योगदान और इंटरनेट मीडिया के माध्यम से नए छात्रों का मार्गदर्शन करने के लिए उन्हें ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बाकी हेमंत कुमार नाम आपने सुना होगा, अभी डीआरडीओ ने इन्हें scientist of the year award से सम्मानित किया था। और पंडित सतीश व्यास की बात करेंगे तो 2020 के तानसेन सम्मान से इनको सम्मानित किया गया था।
और रंजीत सिंह डिसाले, ये इंपॉर्टेंट नाम रहेगा आपके लिए क्योंकि ग्लोबल टीचर प्राइज जीतने वाले ये पहले भारतीय बने थे। तो इस प्रश्न से डॉक्टर अमित केसरवानी का नाम याद रखेंगे, जिन्हें मिला doctor APJ Abdul Kalam scientist पुरस्कार 2021। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया जो किन दो शहरों को जोड़ेगी, तो आंसर होगा कोच्चि और मंगलुरु। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 450 किलोमीटर लंबी केरल के कोच्चि से कर्नाटक के मंगलुरु तक प्राकृतिक गैस पाइपलाइन का उद्घाटन किया है और इस पाइपलाइन को 3000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया। और किसने तैयार किया, तो गेल ने। अच्छा देखो, इसी से लिंक करके आप याद रख सकते हो, अभी मोदी जी ने इंटरनेट को बढ़ावा देने के लिए चेन्नई से लेके अंडमान निकोबार की जो कैपिटल है पोर्ट ब्लेयर तक फाइबर ऑप्टिकल केबल का भी उद्घाटन किया था। और पाइपलाइन से आप याद रखो, आ, कुछ समय पहले प्रधानमंत्री मोदी जी और नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं ओपी कोहली, उन्होंने बिहार के मोतिहारी से लेके नेपाल के अमलेखगंज के बीच में बिछाई गई पहली पेट्रोलियम पाइपलाइन का भी उद्घाटन किया था। और अभी मोदी जी से ही याद रख सकते हो आप कि इन्होंने अभी भारत की सोवी किसान रेल का भी उद्घाटन किया था, जो चल रही है पश्चिम बंगाल के शालीमार से लेके महाराष्ट्र के संगोला के बीच में। अच्छा, अब यहाँ से एक प्रश्न मैं आप लोगों के लिए छोड़ के जा रहा हूँ, आप बताओ, ये तो मैंने आपको सोवी किसान रेल के बारे में बता दिया, आप मुझे बताओ पहली किसान रेल ये कहाँ से कहाँ चल रही है, और ये भी बताओ दक्षिण भारत की पहली और देश की दूसरी किसान रेल ये कहाँ से कहाँ चल रही है। ये आपको पता होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और नहीं पता तो आज आपके दिसंबर के लास्ट वीक का सेकंड वाला पार्ट आ रहा है, उसमें ये क्वेश्चन हम लोग करेंगे, तो वो वीडियो आप जरूर देखना शाम को। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में सीसीटीवी सर्विलांस में दुनिया में किसने टॉप किया या कौन टॉप पे रहा, तो आंसर होगा चेन्नई। और अगर डेली आप लोग हमारा Current Affairs का लेक्चर पढ़ते होंगे तो आपको याद होगा, हम लोगों ने पढ़ा था कुछ दिन पहले कि सीसीटीवी की निगरानी में दुनिया में टॉप शहर है चाइना का ताइवान। पर देखो अब ये रैंकिंग बदल गई है, तो अब नई रैंकिंग के अनुसार तमिलनाडु का चेन्नई ये सीसीटीवी की निगरानी रखने के मामले में टॉप पे आ गया। तो ये अब नई रैंकिंग के हिसाब से आपको ये पॉइंट ही ध्यान रखना है। बाकी सीसीटीवी का मतलब क्या होता है, क्लोज्ड सर्किट टेलीविजन, है ना। और हैदराबाद से आपको याद होगा, हैदराबाद में विश्व का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर खुला था। बीजिंग में तो आपको मिलेगा, देखो हेडक्वार्टर किसका, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का और S C O Shanghai cooperation organisation का भी। तो ये भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
फिर अगला प्रश्न है, हाल ही में गर्भपात को वैध यानी कि लीगल करने वाला पहला लेटिन अमेरिकी देश कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा अर्जेंटीना। देखो एक्चुअल में अभी तक यहाँ पर जो अबॉर्शन है वो करवाना एक कानूनी अपराध माना जाता था और केवल दो ही कंडीशन में इसे अलाउ किया जाता था, या तो लड़की रेप पीड़िता हो या डिलीवरी के समय डॉक्टर ये कह दे कि केवल माँ या बच्चे किसी एक को ही बचाया जा सकता है, तभी अबॉर्शन कराया जा सकता था। पर अब ऐसा नहीं है, अब चौदह सप्ताह तक की गर्भवती महिला के गर्भपात को अलाउ कर दिया गया है और ऐसा करने वाला पहला लैटिन अमेरिकी देश बन गया कौन? अर्जेंटीना। अब अर्जेंटीना बना है तो ये रहा मैप में अर्जेंटीना। देखो इसकी कैपिटल ब्यूनस आयर्स है, करेंसी है अर्जेंटीना पीसो और प्रेसिडेंट है अल्बर्टो फर्नांडिस। और आपको बता दूं ये एक साउथ अमेरिकन कंट्री है, आप देख रहे हैं जैसा कि मैप में। तो साउथ अमेरिका का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट अकांगुआ, जो कि आपको मिलेगा अर्जेंटीना में। और आपको याद होगा यहाँ से कुछ कि इस माउंट अकांगुआ, इस पर्वत पर, पर चढ़ाई करने वाली सबसे कम उम्र की लड़की बनी थी कौन? काम्या कार्तिकेयन। ये मुंबई की रहने वाली है और मात्र 12 साल की लड़की थी ऐसा कारनामा करने वाली। पिछले साल ही इनके बारे में हमने पढ़ा था, अगर आपको याद हो तो। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है, देश का पहला प्रवासी सेल ये किस शहर में खोला गया? तो आंसर होगा सूरत में। तो इस सेल को स्थापित करने का उद्देश्य यह है कि देश के अलग-अलग राज्यों से लाखों की संख्या में आ रहे सभी प्रवासी मजदूरों का व्यवस्थित डेटाबेस तैयार करना और उनके लिए आवास, स्वास्थ्य, बीमा समेत अन्य सेवाओं को बेहतर बनाने का कार्य करना। अच्छा बताओ तो ये सूरत किस नदी के किनारे स्थित है? ताप्ती नदी के किनारे। सूरत को हम सिल्क सिटी और डायमंड सिटी भी बोलते हैं। बाकी ये जो आनंद जिला है ये भी आपके गुजरात का ही है, जहाँ पे देश का पहला शहद प्रयोगशाला स्थापित किया गया। बाकी भुवनेश्वर उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। आपको याद होगा एफ एस एस एम यानी कि faecal sludge and septage management के लिए आईएसओ सर्टिफिकेट पाने वाला ये पहला शहर बना था। इंदौर की बात करेंगे, सबसे स्वच्छ शहर है ये इंदौर, चौथी बार सबसे स्वच्छ रहा था। और देश का पहला और दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री इन्फेंट्री म्यूजियम ये बनाया जाएगा इंदौर में ही। अब देखो यहाँ पे सूरत की बात है जो कि शहर है गुजरात का, तो ये रहा मैप में गुजरात। देखो कैपिटल इसकी गांधीनगर है जो कि कॉन्स्टिट्यूएंसी है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी की। मुख्यमंत्री विजय रूपाणी है, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और यहाँ के चीफ जस्टिस हैं विक्रमनाथ। उसके अलावा याद रखना कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताता हूं मैं आपको पहले कि भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी ये स्थापित की जाएगी कहाँ पे? गुजरात में। और अहमदाबाद में बनेगा देश का सबसे बड़ा कार्डियक अस्पताल। अभी गुजरात में ही दीनदयाल क्लिनिक शुरू किए गए थे, जबकि अम्मा मिनी क्लिनिक ये तमिलनाडु में शुरू किए गए थे और मोहल्ला क्लिनिक ये दिल्ली में शुरू किए गए थे।
उसके अलावा फायर सेफ्टी अप्रूवल के लिए online portal fire safety compliance portal को शुरू करने वाला पहला राज्य बना गुजरात। उसके अलावा दुनिया का सबसे बड़ा हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा पार्क यानी कि रिन्यूएबल एनर्जी पार्क ये स्थापित किया गया गुजरात के कच्छ में, जिसकी कैपेसिटी है थर्टी थाउजेंड मेगावाट। याद रखना, दुनिया का सबसे बड़ा खिलौना संग्रहालय गुजरात में ही बनाया जाएगा और दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीन फील्ड जिंक स्मेल्टर ये भी स्थापित किया जाएगा गुजरात में ही। बाकी आप जानते ही हो, गुजरात ही पहला राज्य बना था अपनी पुलिस को टेसर गन देने वाला। अच्छा, गुजरात में आपको मिलेगा एक न्यूक्लियर पावर प्लांट जिसे कहते हैं Kakrapar nuclear power plant. Gir national park भी आपको यहाँ मिलेगा, ब्लैक बग नेशनल पार्क हो गया, वंसडा नेशनल पार्क हो गया, मरीन नेशनल पार्क हो गया, ये सब आपको यहाँ मिलेंगे। तो ये सारे पॉइंट्स याद रखना, ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताया जो अभी Current Affairs में थे गुजरात से रिलेटेड, याद रखना इनको। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न आपका बुक से है कि keep sharp build a better brain at any age नाम की बुक को किसने लिखा है? तो इसको लिखा है संजय गुप्ता ने। अच्छा, संजय गुप्ता अलग है और संजय कपूर अलग है। संजय कपूर के बारे में अभी हमने पढ़ा था, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन के नए प्रेसिडेंट बने ये, और संजय गुप्ता ने लिखी है इस बुक को। बाकी श्री अय्यर, इन्होंने कौन सी बुक लिखी? वो पेंटेड माई लस्ट रेड। और माधव भंडारी ने कौन सी बुक लिखी? अयोध्या नाम की बुक। और अयोध्या से आप हमेशा लिंक करके याद रखा करो, अमेजिंग अयोध्या, इस बुक को लिखा नीना रॉय ने। और हाँ, अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आपको बता दूं, 2020 में जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स आपकी हमने पढ़ी है Current Affairs में, उनका हम रिवीजन कर रहे हैं। सारी बुक्स को एक साथ नहीं कर रहे हैं, वरना फिर सब थोड़ा सा होच-पोच हो जाएगा, कचरा सा हो जाएगा। दो तीन पार्ट में सारी बुक्स जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स होंगी उनको हम कवर करेंगे, उनको रिवीजन करेंगे। तो अभी फर्स्ट वाला जो पार्ट है उसका ऑडियो मैंने अपलोड कर दिया है, जिसमें लगभग twenty to twenty one books को हमने कवर किया है। तो आप उस ऑडियो को सुन लीजिएगा ताकि सारी बुक्स आपकी रिवाइज हो जाए। साथ साथ रिवीजन कर लोगे तो हो जाएगा। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे आप खबरी एप्लीकेशन पे पहुंच जाओगे, और वहां पे आप अगर फर्स्ट टाइम जा रहे हो तो मुझे फॉलो जरूर कर लेना। अपने चैनल का नाम आएगा crack exam, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे फॉलो का ऑप्शन आ जाएगा, तो उस पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर लेना और पास में बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को सेट कर लेना, ताकि जब भी इंपॉर्टेंट ऑडियोज अपलोड हो उसी समय आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप उसका बेनिफिट उठा सकें। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर है, हाल ही में टेस्ला ने दुनिया का सबसे बड़ा सुपर चार्जर स्टेशन ये किस देश में लॉन्च किया? तो आंसर होगा चाइना में। तो अभी टेस्ला ने चाइना के शंघाई में दुनिया का सबसे बड़ा चार्जिंग स्टेशन को लॉन्च किया है और शंघाई में लगाए गए इस सुपर चार्जिंग स्टेशन में 72 स्टॉल्स लगे हैं। इससे पहले जो सबसे बड़ा स्टेशन इसने लगाया था वो लगाया था कैलिफोर्निया में, जिसमें 56 स्टॉल्स थे। तो ये वाला उससे भी बड़ा है, 72 स्टॉल्स के साथ। अच्छा, हम आगे बढ़ें उससे पहले एक और पॉइंट मैं आपको बताता हूं इसी से लिंक करके। ये जो नॉर्वे है, अभी पिछले साल 2020 में नॉर्वे में पेट्रोल और डीजल से ज्यादा इलेक्ट्रिक गाड़ियां बेची गई हैं, तो ये पॉइंट आप ध्यान रखना।
और वैसे भी नॉर्वे ने 2025 तक पेट्रोल और डीजल की गाड़ियों की बिक्री को बंद करने का भी लक्ष्य रखा है। देखो जो टेस्ला है वो एलन मस्क की कंपनी है, इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाती हैं ये। वैसे तो टेस्ला ऐसा सुनने में आया है कि भारत भी आ रही है, लेकिन बड़ी महंगी गाड़ियां होती हैं इनकी इनकी। और टेस्ला का हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में। और आपको याद होगा कुछ समय पहले ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स जो आया था उसमें सेकंड नंबर पे आ गए हैं एलन मस्क, बिल गेट्स को पछाड़ करके। बिल गेट्स थर्ड पे चले गए और फर्स्ट पे तो अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस हैं ही सही। अब यहाँ पे बात चाइना की भी हो रही है तो ये रहा मैप में चाइना। देखो इसकी कैपिटल बीजिंग है, करेंसी है रेनमिनबी, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग। और यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बताता हूँ, अभी आपको याद होगा centre of economic and business research report आई थी, उसने बताया था कि 2028 तक चाइना यूएसए को पछाड़ करके सबसे बड़ी इकॉनमी यानी कि अर्थव्यवस्था बन जाएगा, जबकि जो भारत है वो 2025 तक पांचवा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था और 2030 तक तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। अभी विश्व का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप का भी निर्माण किया चाइना ने, जिसका नाम रखा फास्ट। फास्ट मतलब हो गया 500 मीटर अपर्चर स्फेरिकल टेलीस्कोप। उसके अलावा चाइना ने प्रकाश आधारित दुनिया का पहला क्वांटम कंप्यूटर बनाने का भी दावा किया था और चंद्रमा पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश बना था अभी चाइना, पहला यूएसए था। उसके अलावा आपको याद होगा चाइना ने दुनिया का पहला सिक्स जी सैटेलाइट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया था। और चाइना इसने कहा कि वो एस्टेरॉयड माइनिंग रोबोट नामक दुनिया के पहले खनन रोबोट को अंतरिक्ष में भेजेगा। और चाइना ने कुछ समय पहले मंगल पर अपना पहला स्वतंत्र मिशन तियानवेन वन को भी लॉन्च किया था। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखना चाइना से। बढ़ते हैं आगे। फिर है कौन सा राज्य चौथे वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का आयोजन करेगा? तो आंसर होगा केरल। तो अभी 12 से लेके 19 मार्च तक केरल के कोच्चि में ग्लोबल आयुर्वेद फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा और इसका उद्देश्य है आयुर्वेद पर वैश्विक चर्चा और इसके विकास को बढ़ावा देना। अच्छा, आयुर्वेद से आपको याद आया होगा अभी कुछ समय पहले दो नए आयुर्वेद कॉलेज भी खुले थे, एक तो गुजरात के जामनगर में और राजस्थान के जयपुर में। और जामनगर से आपको याद होगा दुनिया का सबसे बड़ा चिड़ियाघर बनेगा ये जामनगर में, कौन बनाएगा? रिलायंस बनाएगा। अब यहाँ पे बात केरल की है तो ये रहा मैप में केरल। देखो केरल की कैपिटल तिरुअनंतपुरम है। केरल को गार्डन ऑफ स्पाइस मसालों का बाग भी कहा जाता है। इसके जो मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान। यहाँ के चीफ जस्टिस हैं एस मणिकुमार। आपको याद होगा अभी केरल सरकार ने जेसी डेनियल पुरस्कार से सम्मानित किया था किसको? हरिहरन को, मलयालम फिल्म निर्माता है वो। और अभी जो अंतरराज्य प्रवासी नीति सूचकांक आया था उसमें टॉप पर आता केरल। और केरल सरकार ने परिवर्तनम योजना को शुरू किया था मछली पकड़ने वाले समुदायों की आजीविका में सुधार करने के लिए। अभी केरल के टूरिज्म ने वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट लंदन पुरस्कार भी जीता था। उसके अलावा याद रखना देश की पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली मिनी ट्रेन, इसका उद्घाटन किया गया केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन जी के द्वारा। उसके अलावा केरल राज्य की पहली महिला चीफ जस्टिस थी के के उषा, उनका निधन हो गया था अभी। के के अच्छा के के उषा को के के शैलजा से कंफ्यूज मत करना। के के शैलजा यहाँ की स्वास्थ्य मंत्री हैं, जिन्हें यूनाइटेड नेशन ने अभी कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए सम्मानित भी किया था। बाकी सब्जियों के लिए न्यूनतम कीमत तय करने वाला देश का पहला राज्य बना था केरल, और केरल पूरी तरह से डिजिटल हाईटेक क्लासरूम वाला देश का पहला राज्य भी बना था। और अभी केरल का पहला मेगा फ़ूड पार्क ये खुला पलक्कड़ ज़िले में, केरल केरल के पलक्कड़ ज़िले में। और अभी केरल को इंडिया टुडे हेल्थ गिरी पुरस्कार भी मिला था। और आपको याद होगा भारत सरकार देश का पहला चिकित्सा उपकरण पार्क ये केरल में स्थापित करेगा। और नेशनल स्टैटिस्टिक ऑफ़िस ने जो साक्षरता रिपोर्ट जारी की थी उसमें टॉप पे रहा केरल 96.2 परसेंटाइल साक्षरता के साथ। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना आप, बढ़ते हैं आगे। फिर अगला प्रश्न है कि कौन सा राज्य 23 जनवरी को देश नायक दिवस के रूप में मनाएगा? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल। तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती को मनाने के लिए पश्चिम बंगाल तेईस जनवरी को देश नायक दिवस के रूप में मनाएगा। अब पश्चिम बंगाल मनाएगा तो ये रहा मैप में पश्चिम बंगाल। देखो इसकी कैपिटल कोलकाता है और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? तो हुगली नदी के किनारे। और भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो इसी नदी के नीचे चलेगी। और अभी कोलकाता बंदरगाह का नाम किनके नाम पे रखा गया? डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे रखा गया था। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, गवर्नर हैं जगदीप धनखड़। उसी तरह से आपको याद होगा अभी कोलकाता में नवनिर्मित माजेरहाट ब्रिज का नाम बदलकर जय हिंद पुल भी किया गया था। अभी पश्चिम बंगाल सरकार ने द्वारे सरकार मुहिम भी शुरू की और अभी कोलकाता में ट्राम में बच्चों के लिए विश्व का पहला पुस्तकालय भी लॉन्च किया गया था। उसके अलावा याद रखना पश्चिम बंगाल में बनेगा देश का पहला टायर पार्क और अभी पश्चिम बंगाल ने पथ श्री योजना भी शुरू की थी। वैसे पश्चिम बंगाल ने राज्य पुरोहित कल्याण योजना भी शुरू की थी, स्नेहर पोरोश और प्रोचेष्टा स्कीम भी शुरू की थी, मैतिर स्मृति योजना भी शुरू की थी। यहाँ पे आपको दो टाइगर रिजर्व मिलेंगे, सुंदरबन टाइगर रिजर्व और बुक्सा टाइगर रिजर्व। बाकी गोरुमारा नेशनल पार्क यहाँ मिलेगा, न्योरा वैली नेशनल पार्क मिलेगा आपको यहाँ पे, सिंगालीला नेशनल पार्क मिलेगा और दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और याद रखो, एक तो जल्दापाड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी आपको मिलेगी पश्चिम बंगाल में, तो ये याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर है हाल ही में किस मध्य एशियाई देश ने मृत्यु दंड को समाप्त कर दिया? तो आंसर होगा कजाकिस्तान। तो अभी कजाकिस्तान की संसद ने International Covenant on Civil and Political Rights के लिए दूसरे वैकल्पिक प्रोटोकॉल के अनुसमर्थन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये एक डॉक्यूमेंट है जो हस्ताक्षरकर्ताओं को मृत्युदंड को समाप्त करने के लिए प्रतिबद्ध करता है। तो अब कजाकिस्तान ने भी मृत्युदंड को समाप्त कर दिया है। बात कजाकिस्तान की है तो ये रहा मैप में कजाकिस्तान। देखो इसकी जो कैपिटल है पहले इसकी कैपिटल हुआ करती थी अस्ताना, लेकिन बाद में इसका नाम बदल दिया गया और अब इसकी कैपिटल क्या है? नूर सुल्तान है, ये आपको याद रखनी है। करेंसी है कजाकिस्तानी तेंगे और याद रखना दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक कंट्री यही है कजाकिस्तान। बढ़ते आगे। फिर है फरवरी 2021 में खेलो इंडिया विंटर गेम्स का दूसरा संस्करण ये कहाँ पे होगा? गुलमर्ग में होगा, गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में। तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स का ये दूसरा संस्करण है जो कि जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में होगा। कब से? 11 फरवरी से। अच्छा, खेलो इंडिया से एक प्रश्न बताओ, खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो इस साल होंगे 2021 में कहाँ पे होंगे? हरियाणा में होंगे। और याद रखना इस बार इसमें चार नए गेम्स को जोड़ा गया है। कौन कौन से? एक तो है गटका जिसका संबंध पंजाब से है, एक कलारी पयट्टू है जिसका संबंध केरल से है, और थांगता ये मणिपुर का है, और मल्लखंब ये मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र का एक खेल है। मध्य प्रदेश का तो राजकीय खेल है ये मल्लखंब। और अभी कुछ दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा था कि पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल ये लॉन्च किया गया शिलोंग में, तो वो भी ध्यान रखना। और अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। फिर है अभी किसने bleeding India for aggressors thousand cuts नाम की बुक को लिखा है, तो आंसर होगा विनय कुमार सिंह ने। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और हाँ गाइज, एक बार फिर से आप लोगों को याद दिला दूं, अगर वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, सेशन अच्छा लगा, मेहनत अच्छी लगी तो इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो के लिंक को एक बार शेयर ज़रूर करना है आपको। तो गाइज इन सभी क्वेश्चंस का Quiz बना करके मैंने एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, तो अगर आपने वीडियो बिल्कुल ध्यान से देख लिया है तो वहां जाइए और इन सभी क्वेश्चंस का आप प्रैक्टिस लगा लीजिए, ताकि ये सारे क्वेश्चंस आपको अच्छी तरीके से याद हो जाए। और जो नए स्टूडेंट इसे पहली बार देख रहे हैं, आपको बता दूं कि Quiz में अब रैंकिंग फीचर भी ऐड हो चुका है। तो अगर आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन राइट करते हो तो आपका नाम आपके फोटो के साथ टॉप टेन स्टूडेंट्स में आपको दिखाई देगा। आपको ही नहीं, जितने भी लोग Quiz लगाएंगे उन सबको दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, ताकि आपको भी एक अंदर से मोटिवेशन मिल सके कि आपको भी यहां तक पहुंचना है, ताकि सब लोग आपको टॉप टेन में देख सकें। और वैसे भी आप तो आपकी इन Current Affairs का रिवीजन करवाने के लिए मैं इसका ऑडियो भी तैयार कर रहा हूं, तो दिन में चार से पांच मिनट निकाल करके वो आप ऑडियो सुन लीजिए, ताकि आपका इन Current Affairs का फिर से रिवीजन हो जाए। क्योंकि आपको पता है चीज़ों को पढ़ना इंपॉर्टेंट है, लेकिन समय समय पर उनका रिवीजन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। रिवीजन नहीं करोगे तो वो सारी चीज़ें आप भूल जाओगे। तो आप ही के लिए मैं इसका रिवीजन ऑडियो तैयार कर रहा हूँ। तो उस ऑडियो का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां जाकर के आप मुझे फॉलो कर लीजिए। और फॉलो करने के बाद में पास में जो बेल आइकन आएगा आप उसे जरूर दबा लेना, ताकि जब भी मैं ऑडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किए तो उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा, वहीं पर आपको Quiz, वीडियो, पीडीएफ सब मिल जाएंगे। तो इस प्रश्न का उत्तर आता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करिए। चलिए अब मिलते हैं Current Affairs के रिवीजन वीडियो में। Thank you guys.